हैलो एवरीवन वेलकम टू आरेनेम एकेडेमी चैनल विद्ध्यार्थी मीत्रो आजे हुँ एक अलग स्किमनी वाद करवानों छू सवने कभाक छे के आत्यारे एडबिसलन समय चाली रहाँ छे दोरण 10 पछी डिपलोमा मां एडबिसन और दोर्ण 12 पछी सरीन चैनल ये है आर्थिक स्थिती सारी ना होए तो यह केई देबनी शके आवा संजोगों मा गुजदाज सरकाय गरफ ती एक स्कॉलर्षिप मड़ी रही छे जैनू नाम चे विद्यार्थेओं माटे खरेखर गरीब छे एवा विद्यार्थे माटे वर्धान रूप छे तो आ स्कॉलर्षिप पिसे नी डिटेल माही थी संपुन माही थी हो तमने आजे आपपा जैरे रहे चुँ तो चालों एक ट्विशन फी तरीगे बीजु होस्टेल ना खर्चा तरीगे आने त्रीजु साधन सहाई पेटे थोड़ी करकम मलेचे तो आ त्रण प्रकारे स्कॉलर्षिप मां कवर काईचे अवे एक गवर्मेंट कॉलेज मां एड्मिशन मां अवे जो गवर्मेंट कॉलेज मां एड्मिशन मां तो त्याहां तो कन्या केडवनी बिल्कुल मफद छे यले गर्स ने कोई फी चुकवानी थती न थी एले गर्स्तना केस मां एमने ट्यूशन फी कशू होए ने एले ट्यूशन फी पेटे कशू मां मली शके ने खारण के ये अल्रेडी फ्री छे हां होस्टेल खर्चो औने साधन सहाय पेटे जे रकम छे एने मांटे क्लिम करी शके तेवीज ने विद्यार्थे मां टे गर्वर्मेंट कॉलिज मां फी बाउज न्यूंतम छे मिनिमम छे फक्त पंदर्सोज रुपिया आने पंदर्सोर रुपिया जे वी रकम जो परत मिल भी होए तो तम्हें मां एमा एप्लिकेशन करी शको तमने पंदस उर्भिया ट्यूशन फी पेटे परत मढ़ी शके साथे साथे हॉस्टेल फी अने जे साधन साहयनों जे खर्चों छे रकम सरकारे निर्दारित करें छे ए तमने परत मढ़ी शके आथे गौवर्मेंट कॉलेज दी वाद अवे सेल फाइनेंस कोलेज दी बाद करी तो सेल फाइनेंस कोलेज मां पांच प्रकार एडमिशन था है का तो ए एनर आई कोटा मां होई का तो टी एप डबली एस होई ट्यूशन फी वेवर स्कीम का तो मैनेजमेंट कोटा होई ACPC नो एडमिशन होई का तो बद्दाज राहूं पत् जीते कोलेज मां आफ्लाइन एडमिशन पर तो क्वाने एमवाई एस होई नो लाब मढ़ी सकते एनर आई कोटा छे एमवाई एस वाई मांटे एपली केबल न थी कैं तमें एनर आई कोटा में एडमिशन लिदू छे आन्ने एनर आई कोटा एना अफर्दिच खावा विद्याति पूवर छे गरीब छे आने छता एह होंश्य रोवा छता बणी शक्तो न थी जारे तमें एनर आई कोटा में एडमिशन लो छो तो गवर्मेंट तमने आउस किमनों लाब आपती न थी बिजू छे टीएफ डब्यू एस ट्यूशन फी वेवर स्कीम त्यूशन माने पन आउस्य जूशन लो थी शिमिलरली मैंगेजमेंट कोटा ACPC ने आफलाइन आजे बाकी ना त्रण प्रकार छे मैंगेंट कोटा में एडमिशन लिद हुए ACPC तरुत अमें आवे आवे होए की आफलाइन एडमिशन होए तो आ त्रणे प्रकार माने मड़ी शके प्रवाइडेड एनी जे पात्रता छे एलिजी वीलिटी क्राइटरिया जी छे सरकारे नक्की करेलो एक क्राइटरिया में तम्हें आवता होवा जुए पन आ त्रण क्रेटेकरी ना विद्ध्यार्थियों एमा अर्जी करी शके I hope आतमने clear था ही का योज ओके हवे पच्छे नी बापत MYSY योजना नी अर्जी क्या करवानी अने अर्जी करवानी प्रोसेस सूँ छे तो MYSY जी योजना छे अथवा जी स्कीम छे एनी तमारे वेबसाइट नोती लेवी पड़ से वेबसाइट यहां आपेली छे STTPs mysy.guj.nic.in आ पोर्टल पर जवानू एनी एप्लिकेशन तमारे ओनलाइन करवानी छे ए पोर्टल पर जे नहीं तमारे पहली वान लॉग इन करवानू पासवर्ट तमारी पासे राखवानू अने त्या जहीने तमारे रजिस्ट्रेशन करवानू थाशे रजिस्ट्रेशन करया बाद जेपन डीटिल तमें भरी छे एने लगता तमारा जे डॉक्यूमेंट्स छे ए डॉक्यूमेंट अप्लोड करवाना थाशे ओनलाइन अने फिजिकल डॉक्यूमेंट लाईने हेल्फ सेंटर पर कमारे वैरिफिकेशन माटे जहू पडशे जेवीच प्रोसेस एड्मिशन ने छे एवीच प्रोसेस है यहां ऑनलाइन एड्मिशन ऑनलाइन अप्लिकेशन अने फिजिकल डॉक्यूमेंट जेपन हेल्फ सेंटर नकी करेला छे त्यां जेने तमारे करी शके तो MYSY युजनामा अर्जी करवा माटे नीचे नी बैस सरतों मानने होवी जिए बैस कंडिशन फुल्फिल तमारी थवी जिए पहली कंडिशन नातक अभ्यास्क्रम माटे एले ग्रेजूट प्रोग्रम माटे दोरण बार पछी का तो तमें साइंस टीम लीती होई का मां तो तमें कॉमर्स दित होई तो साइंस लाइन होई के कॉमर्स होई बनने प्रकाने परिक्षा मा तमारा एंसी थी वधारे परसेंटाइल होआ जोए याद रखो परसेंटाइल परसंटेज ना थी एंसी थी वधारे परसेंटाइल तो तमें आस की माटे अप्लिकेबल छ लिए 80 के 80 धी वधार ए परसंटायल हसे तो तमें डिप्लोमा कॉलेज ना एड्मिशन वक्ते डिप्लोमा कॉलेज ना अप्यास वक्ते अप्यास वक्ते डिप्लोमा करें परसंटेज याद रखो अहीं परसंटायल ना थी तमारा डिप्लोमा नी फाइनल नी जे माक्षिट छे एमा 65 टका के एना थी वधार हसे तो तमें डिटूडी एड्मिशन जारे लो त्यारे माटे एप्लीकेबल थाओ छो आएक पैली पैलो क्राइटरिया थे आने बिजो क्राइटरिया रुप्या 6 लाख सुदिनी काउटमबीक वार्सिक आवग दनावनार वालियोना संता नोलेज आयोजदानों लाब मार्षिक पैरेंट्स नी बदा सोर्समा थी मड़ेने आवग जे थाए चे वार्सिक एए एन्युवल इंकम 6 लाख के एनाथी नीचे होवी जुई आप बैच क्राइटरिया चे जो बैच क्राइटरिया मा तमें आवी जाओ छो तो MYSY माटे तमें एप्लाइ करीश रको छो याद रह आज स्कीम फक्त ग्रेजुट प्रोग्राम माटे चे पोस्ट ग्रेजुट प्रोग्राम माटे ना थी चमझाओ के बी करेंपची कोई आमी करें चे तो एमी करवा माटे आज स्कीम एपलीकेबल ना थी Master's in Business Admissions and MBA ले अनुसना तक जितला वंद नं कोर्सिस्ट है मी MBA एमे एमकॉम एना मटे या स्कीम एप्लिकेबल ना थी सवाल यह था है कि MYSY योजना नी अर्जी कॉलेज ना कया वर्ष मा करी सकते कया वर्षती यानी एप्लिकेशन करवी जोई है तो पात्रत दराता विद्यार्थियों लेकि जैना एलिजीबिलिटी क्राइटरिया फुल्फिल थाए शे ए प्रथम वर्ष मां MYSY योजना एटर अर्जी करी शके पहला अज वर्ष मां जे विद्यार्थियों शरत चुक्ती अर्जी करवानू चुकी गया होई तो यह कॉलेज ना कोईपन वर्ष मां अर्जी करी शके लॉग इन थावानू रजिस्ट्रेशन करवानू और अने डिडेल अप्लिकेशन मां रजिस्ट्रेशन करवानू रशे समझोगे वह तमने समझाओ के दोरन बार मां तमारों एडबिशन थे क्यों कोई सेल फाइनन्स कॉलेज मां तो पहला ज वर्ष मां तमें आज स्कीम मांटे जो क्रेटरिया फुल्फिल थता होई तो अर्जी करी शको ग्रणा विद्यात्यों ने जान होती ना थी वह मोड़े मोडे खवर पड़े तो ए बीजा वर्ष ते एप्लिकेशन करी शके तमें जो प्रोवाइट तमारे जो ध्यानमा राखो तो पहला ज वर्ष ती अर्जी करी रहे विजुई आने एन्ने माटे थेनी मैं आ एडवांस मा तमने वीडियो बनावी ने मुख्यों छे पच्छीनों सवाल M.Y.S. युद्धानी रिन्यूअल सहाई नी अर्जी के विजुदे करवी तदा M.Y.S. युद्धानी रिन्यूअल सहाई नी प्रक्रियात शूचे करके तमारे 10 वर्षे रिन्यू आने रिन्यू करावव पडशे जैने मापनों मोबाइल चार्जिंग छे आने रिचार्ज करावव पड़े तेज दी समझो के चार वर्षना कोर्स मां तम्हें एडिमिशन लीदुचे तर पहला वर्षे तम्हें आपलिकेशन कर दीदी पण एज एपलिकेशन ने तमारे रिन्यू करभी पडशे 10 वर्षे 20 वर्षे 30 वर्षे ने 14 वर्षे तो जेपन क्राइटरिया में तम्हें फुल्फिल थाओ छो एने लॉग इन फरी पाछो तमारे ओनलाइन वेबसाइट उपर जैने ओनलाइन मां लॉग इन करवानू रजिस् 25 सवाल ग्रणा विद्यार्थे नों है चे कि कॉलेज ना अभ्यास्क्रम ना दरेक वर्ष मां MYSY युजदानी सिस्वर्थी मिडवा मांटे अरजी करवानी होई चे 24 दर वर्षे तमारे अलग थी रिन्यू टाइप नी अरजी करवानी जरूर छे यह उने कि तमें पहला वर्षे अरजी कर दी दियाने चार वर्ष मांटे एप्लिकेबल तर शे यले कॉलेज ना अभ्यास्क्रम ना दरेक वर्ष मां MYSY युजदानी स्कॉलर्थी मिडवा मा मांटे अरजी करवानी होई छे हवे पच्छेनों सवाल MYSY युजदानी अरजी करवा माटे अरजी करता वित्या थी ना किटला परसंटाइल होवा जरूरी छे अलड़ी आपने चर्चा करी चुक्या छे कि धोरन बार होए तो एंसी के एथी वधारे परसंटाइल होई जो परसंटेज पांसट टका जोई है परसंटाइल नहीं जो आत्रन क्रेटरिया तमारा हार शे तो तमें MYSY माटे अरजी करी शक्सों एना पच्छीनों विध्यार सिनों अगत्यनों सवाल के MYSY युजदानी सहाय माटे अरजी करवा कया कया डॉक्युमेंट्स जरूरी छे आ एक तो आधारकार्ट नी self-attestate copy आधारकार्ट तमारी पासे होय ज एनी स्वाप्रमानित नकर बिजु दोरन दस अथवा दोरन बार पास करया नी माक्षित नी स्वाप्रमानित नकर जो डिप्लोमों में एड्मिशन लेवोए तो दसमानी माक्षित नी जरू पड़से आपन एड्मिशन लिदू छे एक वार एड्मिशन लई लए लेवानू एड्मिशन लिदा पछे फी बरी देवानी आने त्यार बाज तमारे अरज़ि करवाने खाये राख़े ह चे एफी तमें चुकवी पड़े एडवान्स मां एफी पर्यानी रिसीप्ट गववर्मेंट मांगे चे एफी पर्यानी रिसीप्ट तमारी पासे साचीव राखवानी कि मैं अल्रड़ी चुकवी दिती चे न आवे मारे वड़तर जोगे चे सेल्फ डेक्लेरेशन को तानू डेक्लेरेशन ए ओरिदन कौपी तमारे आपवानी वाली नी आवग नू प्रमाण पत्र एल्ले आपने कईवते च्छ लागती नीचे नी आवग होई जिये पने ए सर्टिपेट क्या थी लेवानू कातो ममलत दार अथ्वा तालू का विकास अ लेटर ओरिदन एनी साथे जोडवानो रहेशे होस्टेल प्रवेस तका जमबानी पॉंच नी स्वप्रमाणित नकल एनी साथे जोडवानी थाशे बैंक मा बचत खाता नी पास्बूग ना प्रथम पाना नी स्वप्रमाणित नकल तमारी MYSY scholarship नी रकम तमारा बैंक खाता मा सीधी जमा थाये छे जेम सरकार खेडूतों ने जे चक्कस रकम छे एमना खाता मा सीधी जमा करे छे एविज दे डारेक्ट प्रेडित तमारा बैंक खाता मा थाये छेले बैंक नी बचत खाता नी पास्बूग नूँ पैलू जे पानू छे एनी स्वप्रमानित नकल एमा होवी चुई इंकम टेक्स रिटन नी स्वप्रमानित नकल अथवा आवक विराने पात्रा आवक न थाती होवानूं सेल्फ डेक्लेरेशन जो पैरेंट्स जॉब करता होए तो इंकम टेक्स रिटन बरता होए जो तमे रिटन न बर तमें आई टीएर भरता होय एनी कॉपी तमारे जुड़वानी रिषे अटला डोक्युमेंट पहली वा फ्रेश आप्लिकेशन जयरे तमें करो शो तैरे तमारे तैयार रखवा पोडशे अने एवी ज़िते जयरे रिन्यू करो शो त्यारे रिन्यू माठे आण जो और विध्यार्थिना प्रत्रम बिजा ढाटर às डीजा कि जें लागुपर कड़तु होय एंवर्स्तां माकषित नी सेमेस्टर सिस्टम होय तो बनणे सेमेस्टर मांक्षित नी नकल तमारे जुड़वानी रेसे समझो कि तमारू पहलो वर्ष्पाती क्योंने बिजा वर्ष्माटे अपलाय करो चो तो पहला वर्ष्मा बनने सैमेस्टर नी माक्षित नी स्वप्रमाणित नकल एने साथे जोड़वानी जरूर पड़े छे समझो कि तमें बिजा वर्ष्माटे अपलाय करो चो रिंडियोल तरीगे तो बिजा वर्ष्माटे तमें फी बरी छे सैमेस्टर नी एनी तमारे स्वप्रमाणित नकल जोड़वानी रेशे ये उज होस्टेल प्रवेस तता जमबानी पॉशनी नकल जी पहला पणती तेरीते विद्याति ना बैंक ना बचत खातानी पास्वुक नू प्रथम पानू ए पण चोईए इनकम टेक्स रिटन नी कॉपी आने इनकम टेक्स रिटन फॉर्म आई टेर वान टू ठी फोर आ बदा डॉक्यूमेंट्स तमारे रिन्यूवल वक्ते पन जरूर पढ़ शे विद्यार्थि तमाम डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अप्लोड करवान होई छे आने हेल्प सेंटर प होई जुई तो MYSY योजनामा अर्जी करवा माडे काउटोंबीक वार्षिक आवक मरियादा 6 लाख नीचे 6 लाख ती नीचे आवक होई पैरेंट्स नी तो तमें अर्जी करी शगो घणी बार केटलाग विद्धियार्थिना सवाल हो छे के MYSY योजनामा अर्जी करे बाद विद्धियार्थिने दरिक तबके SMS द्वारा जान करवा मावे छे तमाई जे मोबाईल नंबर आपे हो छे एना पर रेग्यूरर SMS मरता रहे छे आवक रांथ विद्धियार्थियो MYSY योजनाना वेब पोर्टल मा स्टूडेंट स्टेटस ए स्टेटस उपर लॉगिन करे ने तमारी स्थीती जोई सको छे अध्यर्य तमारी अर्जी कया लेवल छे क्या आटवाई छे एनू स्टेटस तमें ऑनलाइन जानी शको छे पच्छीनों प्रश्णा चे MYSY योजना मा सहाय मडवानी जान लाबरती ने केविल दे करवा मावे छे तो MYSY स्कीम मा तमारी अर्जी मानने थाई छे तो एनों मैसेज तमारा मोबाईल उपर SMS दारा हो छे एले एनों तमने SMS मुकलवा मावे छे ने जाना दरा तमने जान करवा मावे छे के तमने MYSY मडवानी छे अर्जी करता MYSY नी हेल्पलाइन नंबर कायो छे टोलफ्री नंबर कायो छे तो ए आ नंबर नोधी लेशो MYSY युजणानों हेल्पलाइन नंबर 079265660070443181 छे आ नंबर उपर जेने तमें कोईप्ण माहेती मिडवी शको छे पच्छीनों प्रश्णा MYSY युजणानी सहाय रकम एमना बैंक एकाउंट मां क्यार जमा थाई छे निस्नलाइज बैंक मां एकाउंट आने बैंक एकाउंट साथे आधार कार्ड लिंक हो जरूरी छे तो M.Y.S.Y. उजनानी सहाय रकम एमना बैंक एकाउट मा विद्यार्थी द्वारा ओनलाइन अर्जी करयाना बैं मेना नी अंदर जमात आएछे बैं मेना मा रकम तमारा खाता मा जमात है जशे ते माटे विध्यार्थी नूं bank account आधार कार्ड साथे लिंक होऊ जरूरी छे अखास बाबत मौतीले जो तमारू जे bank account छे ए आधार कार्ड साथे नूं link होऊ जोई हे तो तम्ये जे अर्जी करी छे यानना ब्यमेना नी अंदर ए रकं तमारा bank account मा जमा थही चे कुछे स्वाई युजना मा निची मुझबनी सहाय रकम मढवा पात राचे पहलू छे प्रकार जेशे चे टूशन फी टूशन फी तमने केट्टी मढ़ी शके तो यहां आलग अलग केटेगरी बतावी छे अने तमने मरसे कई दसा है तो टूशन फी नी पचास्टे का रकम अथवा महत्तम मरियादा आ बैमाती जी ओचू छे एटली सहाय तमने मरसे उन उधारन साथे तमने समझाओ समझेव कोई विद्धारती है सेल फाइनांस एंजिनरिंग कॉलेज मा एडमिशन लीद हो छे अनने एंजिनरिंग कॉलेज नी फी वार्सी एक लाख चालीस जार रुप्या छे तो ऐक लाख चालीस ज़जार ना पचास ड का एले सित्के रज़ा थै अई याँ महत्म बरियादा के ने 50 ज़ज़ार तो सित्के रज़ार ने पचास ज़ज़ार आ बैमाती जे रकम ओची छे एटली रकम takने बढ़वा पात रहे तो एनोर्ष के तमने 50,000 रुपया दर वर्षे मड़ से तमने आ बाबत उपर दी ख्याला भी गया हो से उँ भी जो उजार उन्डो समझो के कोई सेल्फ फाइनेंस कॉलेज नी फी वार्सिक 80,000 रुपया से तो 80,000 ना अड़दा पचास चाहले 40,000 तो तमने 10 वर्षे 40,000 मड़वा पात राचे तो एज रिते दर एक कोर्स माँ मैडिकल डेंटल माँ बहलाग तो जे ओचा माँ उची रकम हो से कहां तो तमारा कॉलेज ने फी ना पचास चाहले अन्या महत तमने 10 वर्षे 40,000 मड़वा पात राचे यह उस दरे कोर्स माँ लागी शके डिपलोमा माँ पाचीस जार छे बीए बीकॉम बीए सी माटे दस जार तमारे जाते गणी लियावाने के मारी कॉलेज नी फी एना पचास चाहले का कातों महत तम बर्यादा कायों उच्छू छे 80 रकम मनें बढ़वा पात रहे रहे शे आ पहलो प्रकार के हो टूशन फी माटे नी वाद अवे बीजू रहवा जंबा माटे नी साहे तो जेपन एलिजीबिल क्राइटरिया मां आवता विद्यारती हो छे आने ए पोताना वत्तन ना तालुकानी बहार अप्यास करे छे समझो के मारू हूं वड़ोदरा मा रहू छू आने तालुकों को जुदो छे हूं पालंपुर अप्यास करो छो तो तालुकों बढ़लाई गयो तो व सरकारी चातरले मां प्रावेस नई मिडवी सक्मार विद्यार थी एमा एवू छे के तमने गवर्मेंट चातरले जे नक्की करेला छे चातरले बहुँ छा छे होस्टेवस तो एमा एडमिशन मड़तू न थी अने एने कारण वर्ष तमारे बिजी को यो होस्टेल मां रहू पड़े चे एटलेक सरकार तमने खर्चो आपेश दस महीना माटे रुप्या बारसो प्रती माफनी उच्चक रकम अभ्यास्क्रमनी नियत अवधी माटे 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 चे दस महीना माटे बारसो रुप्या पर मन्त तमने मलवा पात रह छे यले वर्षे तमने बार जार रु करो तो वरस्णातम ने 10 महीना पेटे ही 1200 रुपया लेखे 12000 रुपया वर्षे मढवा पात रचे ब्या मिना के मनी, तो ब्या मिना वेकेशन थरीके घड़वा माहायँ छेने तम्हें घरे छोय मानीदवा मावचे तो वरस्णातमने 12000 रुपया मढ़ी शके जो आ क्राइटर अमें फुल्फिल थता हो तो आने एवी त्रीजी सहाए छे साधन अत्वा पुस्तक सहाए गवर्मेंट अने सेल्फ फाइनेंस कॉलेज मां अभ्यास करता विद्यारज ने मढ़वा पातर छे अभ्यास करम नी अवधी दर्मियान साधन के पुस्तक सहाए मात्र एक जवखत मढवा पातर है छे एले लंसम अमांट तमने सरकार सरुवाद माझ आपी दे छे औने ए तमादा च्यार वर्स्तना खर्चा पेटे तमने आने एडजस्च करी शको मेडिकल अने डेंटल नो कोर्स होए तो दस जर्विया एंजिनरिंग, फार्मसी, आर्किटेक्चर, एग्रिकल्चर, आयुर्वेदी, खोंगेपेदी आ बदा कोर्सिस माटे होए तो पांच जर्विया औने डिप्लोमा करता होए तो त्रान जर्विया तो उच्चक तमने पांच जर्विया एंजिनरिंग माटे आपी दे, एमाँ ती तमारे बुक्स नो खर्चों ने बदो नी भावाँ, तो आ त्रीजी सहाए छे, साधन पुस्तक सहाए, एने माटे पंड तमें एप्लीकेबल थाओ छुँुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु विद्धियु तन मनमा पढ़ा से, कि M by S by युजनानी शिष्चे वदोती मढवानी साथे, डिजिटल गुजरात के अन्य कोई सहाए के लौन माटे आज़ी करी शकाए, समझो का मैंने M by S by स्कॉलरशिप माटे आप्लाए करी पण ये करता वतरें स्कॉलरशिप लाई शकुुुुलस ने, हाँ पड़ ऐक अफवाद चे म By S by साथे तमें सि A M C M O S E Yूजणा जे ची यूजणा ऑफ्लाई पर लाब लट पर नॉर्मल केस मां तमने मड़ती होए तो बिची कोई स्कॉलर शीप फ्रीशीप द्येब्डब्ली एस आप तो कुस्ट मड़ी शक्के नए एमवाई एस वाई साथे फक्त एकच क्लव थी सके अने एचे सीमस तो एनी विगत वार चर्चा फरी कोई नवा वीडियो महुं करीश सीमस इतना वी से पन त्या लगी तमारे जो जरू होए तो आ लिंक उपर जेने तमें यहनों स्टडी करीश पच्छी नो सवाल एमवाई प्राइश ना अंत्रगर्थ अर्जी मंजूर था है त्यारे पन आने पछी तमारा एककाउंट माँ पैसा जम्मा था त्यारे पन तमने SMS ती जान करवामा आवेशे यहले बनने वक्त तमने SMS मढशे कि वी तमारा खातमा क्रेडिट थे गया पैसा आने तमारी अर्जी सब्सक्राइब अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है और आप मेरी चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक किजिए शेर किजिए और सब्सक्राइब जरूर किजिए थैंक यू वेरी मच